और टेक्नोलोजी में सही योग, ब्रिक्स को एक फ्यूचर रेडी और रेलेशन बनाने के लिए हमें अपनी सुसाइटीज को फ्यूचर रेडी बनाना होगा, इसमें टेक्नोलोजी की एहम भूमिक रहेगे, भारत में हमने दूर सुदूर तथा ग्रामिन छेत्रों के और उनके तक सिख्षा पहुचाने के लिए दिख्षा याने डिजिटल इंफ्रसेक्टर फर नौलेज शेरिंग प्लेटफर्म बनाया है साथी स्कूल के विद्यार्थों के बीच इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए हमने देश भर में दस हजार अटल टिंकरिंग लेट्स बनाये हैं भासा समंधी बादाओं को हटाने के लिए भारत में AI बेस लेंग्वेज प्लेटफर्म भाश्विनी का इस्तिमाल किया जा रहा है वेक्सिनेशन के लिए कोविन प्लेटफर्म बनाया गया है डिजिटल पॉब्लिक इंफ्रसेक्टर यानि इंडिया स्टेक के माध्यम से पॉब्लिक सर्विस डिलिवरी को रिवलुशनराइज किया जा रहा है विवितता भारत के एक बहुत बड़ी ताकत है भारत में किसी समस्या का हल इस विवितता की कसोटी से निकल कर आता है इसलिए ये स्वालुशन्स विश्व के किसी भी कौने में आसानी से लागू हो सकते हैं इस संदर्व में भारत में विक्सित इन सभी प्रेट्षपर्म्स को ब्रिक्स पार्टनर्स के साथ साजा करने में हमें खुशी होगी मेरा तूसरा सुजाव है कि एक दूसरे की ताकतों की पहचान करने के लिए हम मिलकर स्कील मेपिंग पर कर सकते हैं इसके माद्यम से हम विकास यात्रा में एक दूसरे के पूरक बन सकते हैं मेरा चौता सुजाव है बिग कैट्स के समद में ब्रिक्स के पांचों देशों में बड़ी संख्या में बिभिन प्रजातियों के बिग कैट्स पाए जाते हैं International Big Cat Alliance के अंतरगत हम इनके समरक्षन के लिए साज़ा प्रयास कर सकते हैं मेरा पांचवा सुझाव है traditional medicine को लेकर हम सभी देशों में traditional medicine का ecosystem है क्या हम मिलकर traditional medicine की repository बना सकते हैं excellencies दक्षिन आफ्रिका की अद्रिक्स्ता में global south के देशों को ब्रिक्स में एक महत्व विशेश दिया गया है हम इसका रदय से स्वागत करते हैं यह वर्तमान समय की मात्र अपेक्षा ही नहीं बलकि जरुरत भी है भारत ने अपनी G20 अद्रिक्स्ता में इस विशे को सर्वोच्य प्रात्फिक्ता दी हैं वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर इस मुल मंत्र पर हम सभी देशों के साथ मिलकर आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं इस वर्थ जन्वरी में आयोजित वाइस ऑफ ग्लोबल साउथ समीट में 125 देशों ने भाग लिया और अपने चिंताओं और प्राश्मिक्ताओं को साजा किया हमने आफ्रिकन उनियन को जी-20 की स्थाई सदस्दा देने का प्रस्ताव भी रखा है मज़ी विश्वास है कि सभी बिक्स प्राटनर्स जी-20 में भी साथ है और सभी हमारे प्रस्ताव का समर्थन करेंगी इन सभी प्रयासों को ब्रिक्स में भी विशेस्थान दिये जाने से ग्लोबल साउथ के देशों को उनका आत्मवल और बढ़ेगा। एक्सलेंसी भारत ब्रिक्स की सदस्यता में विश्थार का पूरा समर्थन करता है और इसमें कॉंसेंसस के साथ आगे बढ़ने का स्वागत करता है। 2016 में भारत की अध्रिश्था के दवरान हमने ब्रिक्स को बिल्डिंग रिस्पॉंसिव इंक्लूजीव एंड कलेक्टिव सॉलूशन से परिभादित किया था। साथ साल बात हम कह सकते हैं कि ब्रिक्स विल बी ब्रेकिंग बैरियर्स, रिवाइटलाइजिंग एकोनॉमिच, इंस्पारिंग इनोवेशन, क्रियेटिंग आपर्चुनिटीज एंड शेपिंग दफ्यूचर। हम सभी ब्रिक्स पार्टनर के साथ मिलकर इस नई परिभाशा को सार्थक करने में सक्रिय योगदान देते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।